नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम आपके पाठ्यक्रम में जयशंकर प्रसाद को पढ़ेंगे। उनकी एक कविता या गीत कह सकते हैं इसे। नाम है ले चल वहाँ भुलावा देकर। ले चल वहाँ बुलावा देकर शीर्षक से यह गीत उनके लहर काव्य संग्रह से उद्धृत है, लिया गया है। उस लहर काव्य संग्रह में है, जो छायावाद की प्रधान रचना है। जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। उनमें से इस कविता या गीत के आधार पर जयशंकर प्रसाद पर पलायनवाद का आरोप लगा है। हम इस कविता को पढ़ते हैं, उसके बाद बात करेंगे इसके बारे में भी। ले चल वहाँ भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे, जिस निर्जन में सागर लहरी अंबर के कानों में गहरी, निश्चल प्रेम कथा कहती हो तज कोलाहल की अवनी रे। ले चल वहाँ भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे। जहाँ साँझ जहाँ साँझ सी जीवन छाया, ढीले अपनी कोमल काया, नील नयन से ढुलकाती हो ताराओं की पांति घनी रे। ले चल वहाँ भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे। जिस गंभीर मधुर छाया में विश्व चित्रपट चल माया में, विभुता विभूषी पड़े दिखाई दुख सुख वाली सत्य बनी रे। श्रम विश्राम क्षितिज वेला से जहाँ सृजन करते मेला से, अमर जागरण ऊषा नयन से बिखराती हो ज्योति घनी रे। ले चल वहाँ भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे। जयशंकर प्रसाद संदर्भ हम लिखेंगे लहर काव्य संग्रह से। आपकी पाठ्य पुस्तक आधुनिक काव्य संग्रह इसमें संकलित की गई है इनकी कविता। और यह 1931 में जब प्रसाद जी सपरिवार जगन्नाथपुरी की यात्रा गए थे, तब पुरी के समुद्र तट पर बैठकर इन्होंने इस कविता को लिखा था, इस गीत, प्रस्तुत गीत को लिखा था। दूर क्षितिज पर समुद्र की लहरें आकाश को चूमती हुई प्रतीत होती हैं। तो इन इन कवि उस अपार्थिव दूर देश में जाने की उत्सुकता प्रकट करता है। इन्हीं पंक्तियों पर छायावाद पर पलायनवाद का आरोप भी लगा था। अब ये अपार्थिव दूर देश क्या है? यहाँ ये नाविक कौन है? यह नाविक वो विराट स्वरूप है, वो ईश्वर है। और ईश्वर से प्रसाद कह रहे हैं कि मुझे वहाँ ले चलो। लेकिन सच में छायावादी काव्य पलायनवादी नहीं है, वो संघर्षशील काव्य है। परंतु यह गीत क्या कहता है उसके व्याख्या हम पढ़ते हैं। प्रसाद कह रहे हैं कि मेरे नाविक, मुझे धीरे धीरे वहाँ पर ले चल, उस विराटता के पास, उस परमात्मा के पास। हे मेरे नाविक, यहाँ नाविक मन को भी कह सकते हैं, मेरे मन मुझे उस परमात्मा के पास ले चल। या नाविक ईश्वर, हे ईश्वर मुझे उस देश ले चल, अपने देश ले चल। तो ले चल वहाँ भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे इस संसार से वो प्रसाद दूर जाना चाहते हैं। लेकिन यहाँ वो अपने अशांत मन की शांति के लिए ये लिख रहे हैं। नाविक इन्होंने ईश्वर को कहा है, उस परमात्मा को कहा है। और इस कविता में ईश्वर की व्यापक व्यापकता के दर्शन होते हैं। वो आगे कहते हैं, जिस निर्जन में सागर लहरी, अंबर के कानों में गहरी, निश्चल प्रेम कथा कहती हो तज कोलाहल की अवनी रे। यहाँ कुछ शब्द कठिन है अवनी, जैसे धरती, अंबर, आकाश, निर्जन सुनसान, दूर के क्षितिज में मानो सागर की लहरी आकाश के कान में प्रेम की कथा कह रही है। जिस निर्जन में सागर लहरी, अंबर के कानों में गहरी, निश्चल बिना छल के प्रेम की कथा कह रही है। मानो जिस निर्जन में सागर लहरी, वो सागर की लहरी, सागर की लहर अंबर के कानों में प्रेम की कथा कह रही है।
यहाँ अंबर जो है वो पुल्लिंग है और लहर स्त्रीलिंग है। मानवीय प्रेम का आरोप सार्थक हुआ है। मानवीकरण मानवीकरण अलंकार है यहाँ पर। हम इसको विशेष में लिखते हैं, उसके कला पक्ष में लिखते हैं। निश्चल प्रेम कथा कहती हो तज कोलाहल की अवनी ये। यहाँ ये कोलाहल की अवनी है, हलचल भरी हुई भूमि है। मानव जीवन में कई समस्याएँ हैं, कई प्रकार की दुश्चिंताएँ हैं। वह जीवन दुश्चिंताओं से ग्रस्त है, अतः इनकी मुक्त शांतिपूर्ण लोक में जाने की इच्छा व्यक्त हुई है। इस अशांति से शांति की ओर प्रस्थान करने को मन उद्वेलित है। और जहाँ पर इस पर से कह रहे हैं कि वो लहर आकाश के कानों में प्रेम की कथा कहती हो, वहाँ मुझे ले चल, इस अवनी कोलाहल भरी अवनी से दूर। तभी इस पर पलायनवाद का आरोप लगा है। आगे वो कहते हैं कि जहाँ साँझ सी, हे ईश्वर मुझे कहाँ ले चल, हे मेरे नाविक, इस जीवन रूपी नाव को, जीवन रूपी नाव, अपनी नाव को कहाँ ले जाना चाहते हैं वो ईश्वर के माध्यम से। नाविक चला रहा है नाव, किसकी नाव चला रहा है? अपने जीवन रूपी नाव चला रहा है। यहाँ रूपक, रूपकात्मक वर्णन है। आ, जीवन रूपी नाव को वहाँ ले चल जहाँ शांति हो, जहाँ साँझ सी जीवन छाया, चीले अपनी कोमल काया। साँझ सी संध्या समय में वृक्षों की छाया लंबी हो जाती है। सूर्यास्त के बाद तारे भी प्रकट होते हैं। ये कह रहे हैं कि जहाँ साँझ सी जीवन छाया, ठीले अपनी कोमल काया, अपनी कोमल काया बढ़ा देती वो छाया, वैसे अपने जीवन की यह काया है। नील नयन से ढुलकाती हो ताराओं की पांति घनी रे। नील नयन, वही आकाश, नीला आकाश, और नीला आकाश अपने नयनों से जैसे ढुलका रहा है ताराओं की पांति।
जैसे तारे भी प्रकट होते हैं सूर्यास्त के बाद, इसी प्रकार जीवन की छाया भी लंबी हो, चिंता मुक्त हो और शांत हो, उधर चले और अश्रु कण रूपी जो तारे हो आँखों से प्रकट हो और जीवन का शोक बहकर निकल जाए और शांति का आनंद मिले। जिस प्रकार आकाश में सूर्यास्त के बाद तारे निकलते हैं, वैसे ही यहाँ रूपक देखिए, वैसे ही आँखों से शोक के, वेदना के अश्रु निकल जाएँ और वो छाया लंबी होती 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 उस देश पहुँच जाएँ जहाँ शांति हो, मुझे वहाँ ले चल। जिस गंभीर मधुर छाया में, विश्व चित्रपट चल माया में, विभूता विभूषी पड़े दिखाई, दुख सुख वाली सत्य बनी रे। विभूता प्रकृति का वो विराट स्वरूप, परमात्मा, ईश्वर, विभू वो भगवान, विभूता प्रकृति का विराट स्वरूप और विभू ईश्वर परमात्मा भगवान, जिस गंभीर मधुर छाया में प्रकृति का विराट रूप देखने पर इस प्रकृति के जो अधिष्ठाता है, विराट पुरुष है, उसकी स्मृति आती है और वो दिखाई देता है विश्व चित्रपट चल माया में। और ये जो विश्व है, ये चित्रपट है, ये सिनेमा है, ये जो इस संसार में दिखा रहा, दिख रहा है, वह माया मात्र है, वो उसका ही स्वरूप है। माया के ही कारण आत्मा और परमात्मा अलग हुए हैं। विभूता विभूषी पड़े दिखाई, दुख सुख वाली सत्य बनी रे। सुख दुख की द्वंद्वात्मक अनुभूतियों से युक्त यह प्रकृति ब्रह्म का ही एक रूप है और जो दिखाई दे रही है, जो कि सत्य है। आगे वो लिखते हैं, श्रम विश्राम क्षितिज वेला से, जहाँ सृजन करते मेला से, अमर जागरण उषा नयन से बिखराती हो ज्योति घनी रे, महा मुझे वहाँ ले चलो। श्रम विश्राम क्षितिज वेला से, दिन भर का श्रम करने के बाद संध्या में विश्राम का समय आता है। वो क्षितिज, क्षितिज जहाँ आकाश और धरती मिलते हुए दिखाई देते हैं, वो क्षण वो क्षण है संध्या का। ये दिन भर का श्रम का मतलब है जीवन की, जीवन का अब काफी जी लिया है हमने और हमने बहुत श्रम कर लिया है। अब उस विश्राम की आवश्यकता है, उस परमात्मा से मिलने की आवश्यकता है। समय है, वो वेला है, और जहाँ पर नव नया सृजन हो रहा है। अमर जागरण ऊषा नयन से बिखराती हो जो, जहाँ पर चेतना से ज्योति की वर्षा होती है, ऊषा नयन से अमर जागरण बरसाती हो। यह मृत्युलोक है और वो अमर लोक है, और यह निद्रा है, वो जागरण है। जहां पर वो अमरता हासिल हो, जहां जाकर के आत्मा अमर हो जाती है, ऊषा नयन से बिखराती हो ज्योति घनी रे, चिदानंद की प्राप्ति हो जहां पर अज्ञान की मोह निंद्रा की अंधेरी रात का अवसान और नव अरुणोदय अरुणोदय वाली उषा में जागरण, इससे ज्ञान की उपलब्धि का संकेत मिलता है। पार्थिव जीवन की परिणति शाश्वत आनंदमय जीवन में हो जाती है। इस भौतिक युग से आध्यात्मिकता की ओर ले जाने की बात करते हैं यहाँ पर प्रसाद। तो वो कह रहे हैं कि जहां ज्योतिमान प्रकाश आनंद हो, जहां जो सुबह है उषा है नयनों से, वो परमात्मा के उस देश का प्रतीक है जहां ज्योति बिखरती हो, वहां मुझे ले चलो। अपने नाविक से, यहाँ नाविक दिव्य चेतना ही है। ईश्वरीय ज्ञान तथा कृपा से अज्ञान का आवरण भंग होता है। वेदांत के इस तत्वों को कवि ने लघु गीत के माध्यम से व्यक्त किया है। और छायावादी सौंदर्य दर्शन यहाँ पर भी मौजूद है, जो हमें कला पक्ष में लिखना होता है। और यह जीवन नौका को नाविक से कहते हैं इस पर कि मुझे वहां ले चल। रहस्यवाद की भावना है, आत्मा परमात्मा के निकट जाना चाहता। खड़ी बोली हिंदी खड़ी बोली का प्रयोग है यहाँ और तत्सम शब्दों की प्रधानता है। मानवीकरण, पुनरुक्ति, प्रकाश, रूपक और अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। सोलह सोलह मात्राओं का यह गीत बहुत लयात्मक एवं गेयतायुक्त सुंदर बन पड़ा है। अच्छी तरीके से इसका हम ध्यान दें, पढ़े, सुने और प्रसाद के एक गीत जो चंद्रगुप्त नाटक से अरुण यह मधुमय देश हमारा हम पहले पढ़ चुके हैं। इसके अलावा भी एक गीत है और एक आँसू खंड काव्य से काव्यांश है, उसका अध्ययन हम बाद में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।